सोयबीन की कीमतें पिछले कुछ महीनों से एक नर्मी के साथ सीमित दैरे में कारुवार करदी दिखाई दी थी वहीं अब सोयबीन में पिछले कुछ ट्रेडिंग सेशन से तेजी दर्ज की जा रही है किसान की तरफ से सोयबीन की आवक में कमी हुई है भाफ कम मिलने से किसान माल नहीं बेच रहे हैं और स्टॉक करके जादा रख रहे हैं मंडी में आवक घटने से सोयबीन की कीमतों में उच्छाल देखने को मिल रहा है वही सोयाखली की मजबूत मांग से भी कीमतों को सपोर्ट मिल रहा है वही शादियों में खाने के तेलों की मजबूत मांग की उमीद है US Agree Department ने उत्पादन अनुमान हलका घटाया है जबकि US उत्पादन अनुमान 38.5 टन से घट कर 38.4 टन पर रहा है उधर ब्राजीन और अर्जंटीना में भी उत्पादन घटने का अनुमान है तो वही मलेशिया और इंडोनेशिया में CPU के भाव बढ़ने से सोयबीन की कीमतों को सपोर्ट मिल रहा है गरेलू सतर पर सोयबीन की कम आवक और तेल मिलों की अधिक मांग के चलते सोयबीन की कीमतों में तेजी आई है वहीं Solvent Extractors Association of India यानि की C के अनुसार सोयबीन का निर्याद इस साल सितंबर में तेजी से घट कर 5,831 टन रहे गया जो एक साल पहले इसी अवदी में 68,586 टन था अमेरिका के प्रमुक सोयबीन उतपादक राज्यों में सोयबी कीमत की फसल उमीद से कम होने के कारण कीमतों को समर्थन मिला है वही उद्योग निकाए सोपा की अनुसार उच्च बुवाई छेतर और उतपादकता में संभावित सुधार के कारण इस वर्ष सोयबीन का उतपादन 14 प्रतीशत बढ़कर लगभग 119 लाक टन होने का अनुमान है इस बार भारी बारिश के चलते सोयबीन की फसल बड़े सर पर खराब भी होती दिखाई दी है जिसका असर उतपादन में गिरावट के तौर पर देखा जाएगा जानकारों के अनुसार वारद में सोयबीन 6000 के पार जा सकती है और 2022 की शुरुवात में और अभी अच्छी ते कीमते देखने को मिल सकती है